साथियों नमस्कार मैं आधर समिस्रा और आज जो हम बात करने वाले साइंस सब्जेक्ट पर बात करेंगे साइंस सब्जेक्ट की जो हमारी सब करेंगे वाइलोजी उस पर बात करेंगे वाइलोजी में जो हमारा आज का टॉपिक है वह विटामिन्स तो हम विटामिन्स पर ब में क्या है उसका importance क्या है और इसकी history क्या है तो हम सुरुवात करते हैं जो हमारा vitamin से उसकी history से लेके हम सुरुवात करते हैं तो history में हम आपको बता दें कि जो vitamin की खोज हुई थी एक Dutch नाम का जो जीवाडू भी सिसग Christian एक मैन ने किया था यह इनुने 1858 में जो है इसका research start किया था 1930 तक यह रिसर्च चिया था और यहां से research में आया था कि कुछ जो रसायन होते हैं जो सेहरत के लिए बहुत जरूरी होते हैं यह जो है vitamins से प्राफ्थ हुआ था va item पर जो ख Technically खोज हो से प्राफ्थ हुआ था और इसका जो में आपको बता दने किस नोा महट तो है व बिटामिन का में महट हो जो हमारी body को भी अमारे body whose onlineshore estूश अब हम बात करेंगा बितामिनस के बारमें तो Contour कितने प्रकार करके होते हैं तो यह तर्टीन टैफ्स के होते हैं और सभी विटामिस जो दो बागों में होते हैं एक भाग वसा में घुलंसील होता है तो जो बॉटी के अंदर हमारे जो पानी वाट रोटर होता है उसमें उसमें गूल जाते हैं तो दोनों प्रकार के विटामिन जो है, एक साथ ही काम करते हैं, तो अब हम बात करेंगे विटामिन A के बारे में, तो विटामिन A जो हमारा है, विटामिन A का सबसे पहले तो हमारा कोश्चन यहां से होता है, विटामिन A का रासानिक नाम क्या है, तो विटामिन A का रासानि तो ये दूद, अंडा, पनी, रहरी, साख, सब्जी, मचली आज से प्राफ्ट होता है जैसा कि आप इस्क्रीन पर देख रहे हैं कि जो भी हमारा इंग्लिस वर्जन है तो इंग्लिस वर्जन में आप इस्क्रीन पर देख रहे हैं रिस्पॉंसिबल फार, यंग लुकिंग स्किन, ब्यूटिफुल हैर, हैल्दी नेंस, सारफ वीजन एंड, स्ट्रॉंग बोन्स के लिए होता है और इसको जो हम फ्राप्त करते हैं, केरेट, सरकेट, फ्रूट, हर्ट, चीज, इस्पैंच, एंड, मिल्क, ओटेज, चीज, एक्स, फिस, फालसी, मिल्क, एंड, लिवर में फ्राप्त होता है तो हम आपको बता दें कि विटामिन्स A जो होता है, विटामिन्स A जो है, कार्बनिक कमपाउंड से मिलकर बना होता है इसका जो में होता है, और रेटिनॉल और थारिमीन होता है तो इसमें जो है विटामिन का काम सरीर की त्वच्छा जो होती है बाल नाखून दात होते हैं उसको हड़ी होती है उसको एनर्जी प्राप्त होती है ताकत मिलती है जिससे की बॉड़ी को फ्रॉब्लम नहीं होती है ब्लेट में जो कैलिसेन का संतुलन होता है सर्कुलेशन हो होता ब्लट का वो भी बिटामिन एक की वज़से ही होता है और अगर इसकी कमी हमारे बॉड़ी को हो जाती तो इससे आखों में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो इसलिए जो हम इसको बात करते हैं तो इसको कंट्रोल करने के लिए कि हमारे ऐसे प्रॉब्लम नहीं हो हो हमारी वॉड़ी में तो इसके लिए जूकनदर गाजर पनीर दूध टमाटर हरी सबजी आ घर हम लेते हैं तो इससे जो हमारी वॉड़ी को प्रॉब्लम नहीं होती है तो डर बात करेंगे विटामिन-बी के बारे में तो बिटामिन का जो हम्हारा रासानिक नाम होता है वो होता थाइमिन और थाइमिन इसका रासानिक नाम है और इसके वज़े से जो विटामिन बीवन के वज़े से जो कमी से रोग होता है वो कहलाता वेरी वेरी और इसके जो हमारे स्रोत हैं मुंफली तील सुखी मिर्च अंडा गाजर खमीर दूद साबुत अन जो जो कि आप देख सकते हैं विटामिन वन वीवन जो है रिस्पॉंसिबल है एन एफिसेंट व्रेंट फंक्शन गुड़ डाइजेशन हेल्दी मुस्ल्स हेल्दी हेल्ट एंड क्वालिटी स्लिप के लिए तो इसको हम कहां से प्राप्त कर सकते हैं तो ब्रीविंग इस पॉर्क नॉट publi को रिकॉर्ममर्मोम स्ट टो यह c00ure इन मिलीग़ाम तक आपको को रिकॉर्म एपारे में तो बितामिन वीटु के बारे में तो बितामिन वीटू जो है इसको सराशानिक नाम है राइबउ फ्लेविन और इसकी जो कमी से रोग होते हैं तो च düşhah का फट जाना आखो में रेड रेड जो है कलर हो जाता है जिवा का ठवाइब आ सभाहता है जो होता है ए execut का उसको आपने जो सब प्राप्त हो學ारा हॉत विटामिन B2 हमारा होता है विटामिन बेक्टेटी जो बैसिकली मस्रूम एक्स और जो है मीट में मिलते हैं और बीटामिन जो भी होता है इसमें आपको बतादें कि चुकंदर किसमी स्केला की रहे आघकल जितनी हरी सबजीयां होती ही इसमें सबसे ज़AND vitamin B2 पाया जाता है और अगर हम आपको बताा दें कि जो जो होता है हमारे जो पाचन क्रिया होता हमारा जो daytime system होता है इसमें main work करता है और इस vitamin की कमी से जो पेट सब्संडी परिशानिया जो है यह स्फ टामिन की कमी से जब ढमबात करेंगे समीत बीटामिन भी फाइब के बारे में जो कि बी फाइब बहुत ही इंपोरिंटेंट है विफाइब का जो रासानिक नाम है पैंटोन तैनिक और कि शीए रोग होता हमारी बॉड्य में फेलाग्रा और 40 syndrome जैसे जो रोग होते हैं वो फ्राप हो जाते हैं इसकी विटामिन B5 की कमी से तो किस किस चीज के लिए responsible होता है तो responsible for good memory, cheerful mood, healthy blood vessels and healthy heart के लिए होता है और इसको can be found in chicken, egg, york, dairy, fruit, carnivore, legumes, nuts, yeast, optimal rice and broccoli तो अगर हम बात करते हैं विटामिन B5 के तो विटामिन B5 जो हमारे सोर्सेज होते हैं, मुख्य स्रोथ होते हैं वो अंकुरित गें हूँ, आलू, बादाम, टमाटर, पत्तिदार, सबजीयों, मंस में प्राप्त होता है और इसे हमारी बोडी को daily requirement होती है 5 mg की अब हम बात करेंगे विटामिन B12 की, विटामिन बहुत ही important role play करता हमारी बोडी को control करने में, एक अच्छे बोडी को maintain करने में तो विटामिन B12 का जो हमारा रासानिक नाम है, साइनो कोबालमिन, साइनो कोबालमिन जो है, एक जा मैं बहुत ही ज़्यादा पूशे जाते हैं कि इस विटामिन का रासानिक नाम क्या है, विटामिन B2 का क्या है, विटामिन B5 का क्या है, विटामिन B12 का क्या है तो यहां पर आपको यह चीज इसक्रीन पर नहीं सो रहे ही लेकिन जो मैं आपको इंफर्म कर रहा हूं मैं आपको बता रहा हूं कि यह कोश्चन्स आप वीडियो देखते टाइम आप अपने डायरी पर नोट डाउन करने यह कोश्चन्स बहुत हैं तो विटामिन B12 का जो र रोग होते हैं और इसको हम सबसेदा प्राप्त करते हैं स्वैबिन्स, हॉप्स, स्पेंच, क्लेप्स, ओष्टर, फिक्स, मिल्क, एंड़ प्राप्त करते हैं तो अगर हम हिंदी में बात करें तो सुवर कमांस, चिकन, बेंड कमांस, मचली, दूद, दही, पनीर, विटामिन-C भी बहुत महत्वून रोल प्ले करता है हमारी बॉड़ी विटामिन-C का जो फूल आपका रासानिक नाम है इसकार्बिक एसीड है और इसमें जो होता है यह रिस्मोंसिवल होता है रिस्मोंसिवल फारी स्मूथ स्किन, गूड इम्यूनिटी, चीरफुल इस होते हैं और इसका जो मेनली मेन सूर्स होता है यह होता है हमारा आवला तो हम बात करते हैं कैंडी फाउंडेंट, डिल, सटक्ट, फ्रोट, रोजिप्स, कैली फ्लावर, फीस्स, बीन्स, रेड़िस, कीवी, फ्रूट, रेड़ फ्रूट, सी, बक्तॉन, तो अगर हम इस फूल गोवी आदि में ये पाया जाता है फिर हम बात करते हैं कि विटामिन C कि हमें daily body को requirement कितनी होती तो विटामिन C का जो हमारा daily body को requirement होता है 70 mg daily requirement होता है और जो विटामिन C होता है ये जो हमारे body की cells होती है इसको healthy रखने में जो है इम्योनिटी की रच्छा भी करता है तो vitamin C बहुत ही important है vitamin C शरीर की कोषकाओं को भी स्वस्थ रखने के साथ ही सरीर की immunity की भी रच्छा करता है vitamin C की जो कमें से रोग होता है इसकर्वी रोग हो जाने के समावना होती है जिसमें बार बार शरीर में ठकान मास्पेसियों में कमजोरी हाथ सएर में दर्द और फीवर जैसी विमारियां होती है फिर हम बात करेंगे जो विटामिन और जो पाचन समन्दी डाजेशन सिस्टम समन्दी जो भी है और बालों का गिरना जो सिर में बार-बार जो है पसीना ना हटियों में जोड में जो दर्द होता है यह सारे जो है रीजन है विटामिट डी की कमी के हेल्दी बॉंस गुड ब्लड सर्कुलेशन इम्मूनिटी पीले भाग, टमाटर, हरी सबदियां, सलजम, निबु माल्टा, मूली पत्ता गुबिस में जो हमारा होता है यह हम सूरी के प्रकास से प्राप्त करते हैं जो विटामिन डी सबसे ज्यादा हमें मिलती है जो मॉर्निंग की जो हमारी धूप होती है जो रेड रेड करने होते उससे जो में vitamin D होती हूँ सबसे ज़्यादा हमारे लिए फायदे मन्द होती है vitamin D क्या होता सरीर में कैलिसम और फासफोरस को जो है mix करने में जो है help करता है और इससे क्या होता हमारी हड़ियां जो मजबूत होती है और यह बच्चों में development के लिए बहुत ही important होता है जिससे कि जो vitamin D के कमी हो जाती है तो रिकेट्स जो है फूंड बिक्सिद बेक्त के सरीर में आश्टोफोरसन रोग हो जाता है तो इससे अगर vitamin D हम लेते रहते हैं तो यह रिकेट्स और आश्टोफोरसन रोग जो है नहीं हो पाता है और इसको हम मक्षन, मुंगफली तो विटामिन ई का रासानिक नाम है टोको फेरोल और टोको फेरोल और इस सबसे ज़्यादा पाए जाता है बादाम, मुंफली, अक्रोट और सुरज मुखी के तेल में तो हम बात करते हैं कि विटामिन ई तो रिस्पॉंसिबल फार तो विटामिन ई जो होता है तो यह सबसे आदा कहां पर प्राप्त होता है और इसको जो हमारे वाड़ी को डेली रिक्वाइर्मेंट होती है तो हम आपको बता दें कि विटामिन एकी कमी से जो रोग होता है सेक्स फावर का कम होना जनल सक्ति का कम होना एनेमिया कंकल मायोपथी गति भंग परधिया नियूरेफैथी रेटिनोफैथी जैसे जो रोग होते हैं यह विटामिन एकी कमी से होते हैं यह सबसर जज़ाँ आपको बादाम मुंफली अकोट सुरज मुखी के तिल यहूँ मक्का सोयवीन में प्राप्त होता है न हम बात करेंगे विटामिन के बारे में तो बीटामिन K जो है विटामिन के का जो रासानिक नाम है फिलो क्विनान और छो बीटामिन के होता है इसकी कमी से जो होता है औरक्त का थक्का बनना होता है जैसे रिस्पॉंसिबल फार फास्ट हीलिंग नॉर्मल ब्लड क्यागुलेशन और इसको प्राप्त कहा कहा करते हैं कैन्वी फाउंडिन इस्वनेज नेटल कैलिफ्लावर कैरेट टोमेटोज ग्रीन टी तो इसको हम सबस्यदा प्राप् करता है उसको गाड़ा करके जमाने का काम भी जो विटामिन के ही करता है इस विटामिन की कमी से ब्लड की क्लोटिंग नहीं वपाते है और खून का बहाव रोकना मुस्किल हो जाता है जो कि लिवर को स्वस्ष रखता है तो जितने भी छिलकेदारा नाज होते हैं यही मिली ग्राम जो है हमारे जो बोडी में जो भी requirement होता है जोándीbrand ऑफाह का फिर हम बात कर कि जल में घुलण्सील भीटामिन होते हैं और जो लोण में गुलण सील भीटामिन होते हैं जो यह Ci इसका मतलब है आपका जो भी लौण सील लौण में घुलनसील जो भी बितामिन होते हैं विटामिन के विटामिन E विटामिन D, विटामिन A, मालब K E D A, कीड़ा, तो यह आपको बहुत ही मात्फोन है, विटामिन अफिर हम आगर बात करते हैं, तो विटामिन D जो है, कुछ इंपोर्टन्स जो है हमारे पॉयंट से, उस पर भी हम बात कर लें, तो विटामिन D जो मानोशरीर में सबसे अध भोने से विटामिन सी जो निकल जाता है जो भी कोई सब्जिया छिली होई ओर दूलते हैं तो भीटामिन जाता है तदा दूद को जो हम पूर्ण आहार संतुलित अहार नहीं माते हैं कि इसमें औरम विटामिन सी का अभाव होता है तो अब आप तुझने अभी तक हमारे चैनल को सस्कndase किया तो हमारे चैनल को सबस्काइब पर और लाइक करें वीडियो में अगर कोई भी आपको जो फीडबेक देना हूं तो आप कमेंट में फीडबेक भी दे सकने हैं इसके साथ साथ आप वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर सेर करें जिससे उन्हें भी कुछ important जानकारिया प्राप्त हो सकें